ओ, ये बगर तो शांदार लग रहा है बस इसे चाहिए तर थोड़ा सा चीज एक विशाल बखिट भर के पर क्या ये काफी होगा? स्कूर्ट वाउ, कि कितना बढ़िया लग रहा है ये तो अब एक दावद है बेबी इन सबी खाली रैपर्स को देखो ओ, खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा है तो अब बारी है बड़ी लाल बटन की पीट दावी को कॉल सुनाई दीती है वो लड़ने और उड़ने के लिए तयार है उड़ गई आ, वो उपर गई और बड़ी बेहन को भी कॉल सुनाई दीता है जो भी कर रही हो से छोटो दावी अपनी छोटी सी बोदी के लिए यहाँ पर पहुच गई है और बड़ी बेहन भी ठीक है, इतना काफी है बस फ्यू ये समय है बड़ी बेहन बोर्सिस दावदी कुकिंग चालेंज का चलो चले मेरा मिठाई खाने का मन हो रहा है मेरे लिए धोड़ी चॉकलेट्स बनाओ प्लीज कैंटी पहले ही अपनी चॉकलेट बाग धारी है पर चलो समगजियों पर नज़र डालती है यह बहुत सारे पर बड़ी भेन कैंटी को अभी भी आगे के बारे में सूचना है एमनेम्स तो है ही पहले पर कैंटी को पहले कॉल करना होगा ओ बड़िया मेरे पास है सामान यह वाइट चॉकलेट तो बड़िया है चलो और उको भी मिलाते है और आप समय है थोड़ी गर्मी लाने का नूश बड़िया थोड़ी सी कलाकारी ओ लाला कितना सुन्दर और अब समय है कुछ ग्रश्ट और योज़ का अब ये एमनेम्स फिलकुल चमकेंगे उन्हें आज़ाद कर दो कितने प्यारे परश्चान पस एक और चीज टीप्स मार्शमेलो और हमारा खास ग्याजिट तोस्ट आपको बस एक मार्शमेलो को अंदर डालना है और टुक्रे बाहर आती है बढ़िया वाओ अब ये तो बहुत ही कमाल है वाओ मुझे ये बहुत पसंदा आलर्ट की टीक है उतना बुरा नहीं है पर मेरे पास भी कुछ है मेरा मुल का चॉकलेट का डबबा पर दादी के पास चॉकलेट साचे भी है जिससे वो हर खाचे में अपना घोल डाल सकती है वो कितना एक्साइटिंग पर वो एक हेल्दी स्वाद के लिए थोड़ा फ्रूट्स भी डालने चाहती है हर चॉकलेट का स्वाद अलग होगा कितना प्यारा और मसितार एफेक्स के लिए स्प्रिंगल भी बिलाओ साचे तयार है यह तो बहुत ही बढ़िया दिख रहा है चलो इससे लाते हैं और क्यांडी की आखे अब मिल का चॉकलेट पटकी हुई है मुझे भी यह चक्नी है यह तो बहुत ही बढ़ी है मामा की पास आओ अरे यार बढ़ी बहन क्यांडी ने कुछ जाता ही खा लिया है वो चॉकलेट से ठकी हुई है उपसी टेइसी दादी को चिंता है पर समय है चज्जमेंट राउन का चलो इस पीस को चकते है क्रण्च, म्रण्च, क्रण्च वाव पर यह क्या है ये भी इतना ही बढ़िया है दोनों जीतते हैं मैं चुद्द नहीं पा रही हूँ तुमने सुना केंडी प्यारी बस अपना मूँ पोचो और दूर रहो ये समय है थोड़े फ्राइस का मेरा नाम मत खराब करना आउसान है तुम कर लोगी प्यारी इन सारे तेल और आलूओं को देखो अब गरम आलू की बात करो परिबहन क्यांडी बस एक ही आलू से शुरू कर रही है बस उसे ठीलना नहीं आता और ऐसी सिटुरेशन में घुमावदार पटाटो चिप्स मशीन जैसे औजार काम आते है किता है बढ़ीा तेको कैसे ये आलू को बढया गुमावदार तरीके से कारते है सरा इससे देखो दादी बढ़ीा है चले उसे फूक करते है तो है किता है चले अब इसे तल देते है येक्स, ये तेल तो हर सरफ किर रहा है हाओ इस धकड को शील्ड की तरह इस्तेमाल करो गुमावदार आलू के लिए एक कदम और ठोटी बहन के लिए एक बड़ा कदम जो कि क्रिस्पी बाइट्स को खाने वाली है इन आलू में बस एक चीज की कमी है ये कभी भी ज़्यादा नहीं लगता इसे महाँ से अच्छे से डालो बड़ी बहन चलो वापस दादी के पास चालते है उनके पास खुद के आलूओं का एक प्यारा सफ पाउच है किता तासा और मेरी ये गुलाबी बाल्टी बड़ी आफेक्ट के लिए एक टॉयलेट स्क्रबर का इस्तिमाल करे गिसो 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 दादी को काम पे लगते हुए देखो हया जै एक मस्टर शेफ हूँ इन अच्छे से कटे हुए और चिले हुए आलूओं को देखो पर दादी के पास और भी बेहतर आई गया है वो एक कुकी कटर का इस्तिमाल करके सभी को दिल के आखार में काटेंगी उस समय है तील डालने का और उन्हें अच्छे से तलने का कितना प्यारा और मज़ी तार तुमने तो बढ़िया ही काम कर दिया दादी अब दादी की बढ़िया फ्राइस तयार है पर तुम्हें लगता है कि वो ब्रैंड केचप का इस्तिमाल करेंगी नहीं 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 मेरे पास अपनी खुद की रेसिपी है ओ नहीं दादी सो गई अब बड़ी बहन के आटी के पास एक आइडिया है वो दादी पर एक चाल चलेगी मैं उनकी रेसिपी में तीखी टुबैस का सॉस डाल दूगी और वो खाने में बहुत ही तीखी हो जाएगी स्नाप समय है छोटी बहन के फ्राइस को चच करनेगा दादी की डिश पहले ए भगवार ओ कितना दीखा मुझे इनको खागर अपने स्वाथ को सालफ करना चाहिए पड़ी बहन केंडी जीती है ये लो दादी केई मैं जीती अब डूनट की बिना कोई चालेंज कैसे हो सकता है ओन यो माक कैट सेट डूनट दादी को भरूसा है कि वो कर लेंगी ये क्या है अब एक पिछकारी के लिए ये कैसे रहेगा इस राउन में रो कैंडी में टक कर दी तुम्हारी तुम्हें इस कहा है लड़की सारी सारी मुझे पता है कि मैं इस मिनी आवन का मिनी डूनट पनाने के लिए इस्तिमाल कर सकी हूँ मैं बस डोगो पाइप से डाल दूँगी कितना शांदार टिंग टूनट्स बिल्कुल पके हुए और तयार है अब दादी की भारी फो डूनट पाइप का इस्तिमाल करके करहाई में ही छोड़ी डूनट्स पढाएंगी आउची ठ्याद से दादी एक अलब तरीका पर रिजल्ट्स एक से अब समय है फ्रोस्टिंग का टूनट्स का सबसे बढ़िया हिस्सा कित पीला रंग बहुत ही चमकीला और श्रांदार है और हरावाला वहुत ही प्यारा और तासा है थोड़ा से जादू और वचारी के लिए तैयार है अब कैंडी न्यूटेला जॉर्स के साथ दुगनी ताकत लगा रही है उससे लगता है कि वो उसकी डोनट्स के लिए बढ़िया टॉपिंक बनेंगे पास करके जब उस पर बढ़िया स्प्रिंकल्स डाल देते हैं सरावरे देख हो तो सही ठांच ठोड़ी कैंडी और आखे लगा और ये है एक चोटा कीड़ा मैं खाने के लिए बहुत एक्साइट हूँ चलो पहले ये जगते है बुरा मतमाना अगर मैं करूँ तो अब बारी वाटरमेलन डोनट की यार तुम डोनट तो बारा से जीतते हो येई कितना प्यारा नूडल्स चलो भी ये तो बहुत ही आसाल है चलो ये करते है मुझे दो नूरीज हमें बस करना है तो इससे गरम पानी में डालना है अपनी केटल को चालो करो पर बैस सोब बचाना इसमें बहुत ज़्यादा समय मैं ही लगता ये देखो चलो ये करे अरए यार दादी ओनलाइन मंगवानी का सोच ची है उन्हें नहीं पता क्योंने वही मिलता है जिसके लिए वो पैसे देती है कितना छोटा सुनो दोस्त मुझे थोड़ा बड़ा चाहिए और आप हम इंतिसार कहेंगे ये लीजे आँ वो ची स्रीना खतम में कैसे करी की दादी दादी कहती है आने दोसे पर पहले सही रेचल यहां से नहीं बाद में पदद पहस तजाल शौलदार मैं समझा सकती हूँ कोई जरूरत नहीं है हम तुभे आजाद छोड़ रहे हैं तुम किस्मत वाली हो भागो भागो हम तैयार है टॉपिंग्स के लिए समय है तॉरी दादी वाव चलो खाते हैं अगर हम खा सके तो तुम्हें पता है क्या हम खाएंगे आव बिल्कल रीना निया प्रूफ किया और आप नूरल चाई का समय लगता है कि वो भी बहुत समय से बाहर है नहीं शुक्रिया यह तुछे पक गया अची अची बड़ा वाला जीतता है स्वाधिष्ट सादा और आसार अब यहां कौन सी फीज़ा पाती हो रही थी हाँ चूली सच में हम इन जुदों को साफ करने की सरवत है छलाउटी किसो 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 यह जगा तुम बहुत ही गंदी है मेरा मतलब है हम यह कच्रे के पेड़ों का रहे है तुम दुख गई सनाई नहीं दे रहा आराम करने का समय हाँ मैं यह कर लूँगी चलब ही जादी सुब हो गया है और तुम हम धूँ का आफरी केंड़ी उठा रहे है तुम मुझे सुन भी रही हो जूल्स जूल्स ए भगवार सुपर सेटिंग वापस आगा दे तुम अभी भी उस जाँ को खा रही हो पिचारी दादी आ रहा है भूख रही है एक सेकिंड चल्दी करो दादी मेरी पेट में चुए कूद्रे है हाँ तादी शेय अब पेश है यू बहुती बढ़िया स्लाइम बॉल कुकिस अगर वो भूख के चूहों को मार दे तो पुरा नहीं है आरहा आरहा ये क्या है जाजा दूद चला भी मुवो मुझे कुछ बढ़िया दो बिंगो शक्रिया दोस्त सीधे गाय के थन से बेलकुल जैसा मुझे पसंद है अपनी कुकी दुबाओ और मज़े करो बहुत बढ़िया सरो रागी तुम क्या बना रहे हो फैंकेक्स चुज तुम चल जुकी हो अदत आओ नहीं उसका हाथ नहीं तुम चिता मत करो हम तो भी बिल्कुछ ही कर देंगे जादी के पास डॉप्टे के टिकी है मैजिसन लो ले लो अराब से अब वो ठीक है वापिस वागत है बखल ठीक हमारे नहीं क्या बनारी हो दादी कुछ सूप सेरप इसे अब रास मत रखो यह है शानदार यह तो मेरा सबसे खास होगा और सामकरी और हो गया और स्वादिश्ट और प्रैंकेक्स वादी शानदार वादिश्ट एव एक अजीब सा चार यह पहला तो नहीं होगा खेर वापन सधी पर मैं पहले से ही मोटी हो रही हूँ क्या हो रहा है जी तुम क्या कर रही हो रुको तुम हो रहे लिए सच में अउस दरे सारे चंक फूट को देखो दादी को बिल्कुल पता है पादी कैसे करनी है रुको पेट भर गया मैं विशाल काई हूँ तुम चिंता मत करो दादी के पास इसका भी उपाए है पादी पाद सारी हमागा आया पापेस थन्दी पर तुम जो रही को चाहिए पास्ता ना हो आसान है मेरे मतलब साने नूर्ल्स बनादा कितना ही मुश्किल होगा है ना चलो काम पर लगते है उबलता पानी हो गया उन वो मिसको अंदर डाल दो दादी ये चले हाँ ये समय है इन पपीस को बाहर निकालो कितने बढ़िया एक और चीज वैसे रेसिपी लाल मांगती है है ना ठीक है दादी ये कर सकती है बहुत ही ज्यादा आसान है पढ़िया रेगनी कलर भी दादी तम तम मास्टर शेफ हो ये हम चले रेमबो फ्लाटर ये अच्छा दिख रहा है ओ हाँ रेसिपी स्प्रेगल स्मागती है पढ़िया सुनो के वाव मुझे देदो आराम से शेर्णी धेरे वर्दान है ओ केट आराम से केट वाव करम दुबारा चाहिए करो दोस्त पढ़िया मैं सब जी रही केट हम अबो पास्ता की तरह इस्तिमाल करती है अब इसे मैं कैस रखती हूँ जीनियस वो मेरी प्री है हम रुखे किस लिए है ये हम चले ओ तुम्हारे पास तो मुश्किल चनाव है पहले हम केट का पास्ता चकेंगे अपने बबल कम फुलाओ दोस्त बढ़िया और अब आगे बढ़ो अब चट कर किनी शांदार पास्तो चाहिए था मिला एक जादूई पराणी ये शो तो कभी पुराना नहीं हो सकता दोस्तों मैं कह रही हूँ शायद पे केट के साथ ही चाऊँगी बिंगल देखा मैं नॉम्बर वन हूँ सबागत है सब्रावी संडे से जाओ शुरू करो ओ हाँ नैंसी कोई बड़ी आइडिया है हाँ और ये गई पैन पे इसे बड़ीया से पिगलाओ चोटी मैकरून ओ हे भगवान वो उन्हें जादूई सॉस में टुपाती है यो ये शादार है अब ये गया केक पे मैं दादी को इसमें भिरते हुए देखना चाहूँगी बहुती स्वादिष्ट सारिया के तुपर है क्या दादी एक चेयों को वो बारा रिकालती है और चाको अब हमारा अइंडा दोस्ट इसके लिए बढ़िया नहीं है वो रंग ओ मेरे पास एक ही शब्द है शादार और अब सबसे जरूरी हिस्सा ये गया केके उपर तुमेवर मिलावा चाहिए ठीक है हमारे क्यूटी के लिए एक दिल हम ये वाव दादी पहले स्वादिश्ट और वो मैकरून्स वो ये सबसे मुश्किल चराव होने वाला है आव दोनो ठीक है दिले मिलो आव एक दिल सबी एक दिल बनाए अभी लो अधार याखिर करके रही है अपने अड़े खोड़ो किवाल एक वाइट तुमें अच्छे से सुन लिया जावी बॉप टोईलेट क्या तुम्हे पक्का यकीन है यह क्याटी है ज़रो मत चीजों को वेब करो वोहू ओशी और यह रहा घर में बना स्वीट इंस और फ्रोस्टिंग और हमारा विश्वास करें आपने इतनी स्वादिश चीज कभी नहीं खाई होगी पिल्कुल नहीं कैसे भी नहीं पर्दो को एच पर्दे जाओ ओ यह तो शांदार होगा आपका हो गया क्या दादी पिंगल अब यह समय है मज़े का पिल्कल ठीक जैसे कि हम कहना चाते है इसके उपर चेरीज ओ वाओ मुझे लगता है कि कोई तो बहुत ही खुश होने वाला है बहुत ही स्वादेश दादी पॉप अँज से यह तुम्हारे चुमकने का समय है हमारे पास यह धेरो कैंडी से अरे यार अरे यार फिट्स चोटी पॉप्स पर इतना ही नहीं है अव अबा बाबा यह है लेटिस्ट बबल पागलपर और यह एकदम बढ़िया चुबल फ्रोस्टिंग बनाता है ओ यार आखर हम भी दादी को एक बढ़िया मुकामला देने वाले है शायद चलो भी उजीट्स बर्ट शडग दो को उजी देगा समय खत्म वाउ ठीक है नेंसी का कैसा है पुरा नहीं है खेर दादी चलो देखे और हमारे पास वे जैता है बेबी वोहो दादी तुम इस पर के कमे जाती हो भी या चॉकलेट ओ हाँ फैंसी बढ़िया चला वाउ खारी कसम है वो आखे इस वाद दे उसका ध्यान कीच लिया है हे भगवान वो जंगली हो सकती है पर हे कुकी दादी भी यहाँ चॉको गंधिकी के लिए नहीं है वूश अब जब हमने सावान को पिखला लिया है ये समय है बड़े धमाके का उन्हें दिखाओ दादी अब मुझे इस तरह कि धादा दादी कहां से मिलेंगे यार अब जब उसने अच्छे सिक आपको चॉको सिठक दिया है तूद मिलाओ अब इसे भड़ते हुए देखो पाप स्टेक और अब हमें जानने की सरूरत पड़ेगी बढ़िया है कि दादी इस प्रिच को जहाँ जाती है वहाँ साथ ले जाती है उनकी सारी पाप सिकल एमजन्सीव के लिए ओ ग्यार अबी भी गंदा पर मिना टेला के बाइट के नहीं गिसो गिसो देखो वाव जो भी है इस सामी पर लगाओ और तुम सोने जैसे बढ़िया हो लो रीडा शक्रिया हमें इस किस बात को लंबा चलाना होगा अपनी हाउट बेरी डालो ओ क्यों तुम समय को देखोगी कि समय है इन उबर फ्रीजी वहादी आसान आईस्क्रीम बाप को खाने का चलो भी मैं टेस्ट टेस्ट के लिए और इंतजार नहीं कर सकती ची इतनी जल्दी नहीं स्प्रिंगल जादी को बरसों का तज़ुर्बा है ओ हाँ देखो आर देखते हैं कि हमारी लेटकी को क्या अच्छा लगता है टोस्टी के लिए साव साव और पॉप वाहाव विजेता विजेता हमें लॉलीज चाहिए अब दिलो जादी वर्सस चूली जादी केट ले लेती है स्किटल्स है वो हम काम पर लगते है एक टेस्टेस के बाद चीनी का कीड़ा चलो भी ये गया पैन में पानी डालो गरम करो वाबल्स जूली चलो भी हमें काम पर लगना है क्या कहा उन क्यांडीस का चूरा करो मेरी दादी के एक खेल किया दा गई वो पॉप कैसा रहेगा या वो खुश्बू तादी ये तयार है बस रंग मिलाओ ओ हाँ जरुब तयार है इन सब को फॉर्म में टालो बस हमें इस मिस्टिक्स डाल दी है पढ़िया चूली तुम चा कर रही हो वोव वे शोल कैंटी पॉल इसे आधा कर दो रेड़ बॉम नाचे के लिए ओ मेरे बगवान इस सदी की ट्रीट पलकुँ सामने है एक दिबाग हिलाने वाले स्वाद के लिए उसे स्टिक पर लगाओ बिंगो तुम बनो जज कौन जीतेगा पर फ्लेवर इतना बढ़िया नहीं है नहीं शुक्रिया वाव रेंबो ओ हाँ लगता है कि हमारे पास एक विजयता है जूई बहुत बढ़िया येपी अगला क्या है एक सलाद तादी कर लेगी और रेचल के पास है क्यांटी ए भगवान क्यांटी सलाद से इसा कुछ नहीं चिनना ही किया जा सकता ठीक है बस इस चॉप को निकालो पहरी सामगरी अंदर जा रही है बहुत बढ़िया और अब हमें रेमोट चुटके ट्राइ करने होंगे ये क्या ये क्वालिटी कंट्रोल है ठीक है और एक और सामगरी गवी मॉम्स इन सुलोई वोली को कौन पसंद नहीं करता बिल्कुल ये गए अंदर वोहू सभी अच्छे सलाद का रहिस्ति एक सास और क्या सभी को ये पता है अब हो गया दादी को लगता है कि ये कुछ ज़्यादा ही मीठा हो गया मैं भी मानती हूँ दादी खेट चलो काटते हैं अब ही तो आसान है दादी पूरा काटोरा लेगी और अपर तुम्हें पता है हमने सालों पहले दादी को आई पैड दिया था और वो फ्रूट निंजा में माहे हो गई वोहू ये तो कुछ बेना है बेटा तेल मिलाओ बहुती स्वादिश्ट और हिल्दी भी लग रहा है आवाकादो और बस जब मैंने सोचा था कि और महतर नहीं हो सकता ये हो गया शांदार चीज़ों को थोड़ा मज़ेदार बनाने का तरीखा तैयार एई ये तो स्कुश मेलो है और उसने वो दादी की खाने में बुदल दिया बिल्कुल नहीं चलो भी वाव एई रीडा आपको रूल्स पता है वेजी इस पहले तैया स्वादिश्ट सालेड पहले अवाकादो नम ना ये एक स्कुशी किलोना है तादी आज तुम्हारा दिन खराब है पर पर और इस का मतलब है हम कैंटी के साथ जाएंगे ये हो जी और ज्योदे चाकोबत ये आई चुवी एक पाटी ने मंत्रन चेक है मैं क्या महनू और अब तुमने उसे फिर शुरू कर दिया दादी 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 उसके पास साल भर के पुराना बस्क्यारा है जैसे कि उन्हें पता ऐसे कैसे इस्तमाल करते हैं थोड़ा सा सूखा है तुमने कहा ॐउव काफी बेटर बड़े स्टोक्स मा बड़े स्टोक्स हल पता इतनी चलती नहीं क्या दीख लिए दादी रुको क्या चीक है चिम चैंजे आ रहा है क्या हो रहा है हमने कहा था अपनी पाबली को लेकरा दादी को नहीं क्या वो क्या कह रही है पहकलो जैसे राइफ सिकाल रही है और क्या देखो वो वॉम्स दादी को तो जटके देरा भी आता है ये लो लड़कियो तुम बचे कभी नहीं कर पाऊगे जी सर मेरी बेटी रुको, तिर हो रही है सब इनों को जाओ अपने आलत बुरे शरीर को बिस्तर से बाहर निकलो मुझे पता है इससे काम हो जाना चाहिए जूली जूली अरो यार चलो चलो नाचते हैं बेबे छीक है शुरू हो जाओ रॉक आउट और तेस श्रेड बेबी, श्रेड ना मॉम्टिन पाई मैंने तुम भी छोड़ दी है पर अगर राक पाई जूली चलो चले सफर काफी लंबा और मुश्किल भरा है पर आखिर जूली तुम इसके लिए दोटना चाहोगी तॉटी, वोट गई है तुमने कार दिखाया बनाई है, टॉन सबिले ओ, हलो क्या होड़ा लड़ीज लड़ी नहीं, ये कोई आपड़ीद नहीं होने वाली जूज क्योंकि दादी के पास प्लान है लेक्सन स्माश वो या, ठेक है इसके अंदर गया बदबुदार ले सुन मैं कहूँगी कि ये चीनियस है देखते हैं कि डेट को गालिक प्रेट्स कैसी लगती है बच्चो, तुम्हारे लिए ये तो बढ़िया है बहुत बढ़िया पकड़ लिया अगर तुम सोच रहे हो कि जूली के लड़तों को क्या होता है वो वही जाते हैं जहां उन्हें होना चाहिए अब दादी के हिसाब से तो मुझे यकिन है कि तुम अच्छे लड़के होगे मेरे लिए आओ तुम्हें रैलाना चाहिए था आओ चला भी ये वाला तो दादी के लिए ही होना है कितना पड़िया खोलो अब आखिरकार ये है क्या तो क्या इसको क्या मतलब है मतलब तुम्हें नहीं पता पॉप कैसे करते है निलचस्प है न वाउ और ये तो मुझेदा है हाँ ये ही तो पॉइंट है दोस्तो दादी को एक पॉप टो और जिंदकी भर के लिए एक दोस्त पाओ जोजी फ्रूट तुम्हारे लिए कूल क्या लगता है जूली धागो को लेकर जादो अत्साहित नहीं है अब क्या जूली बढ़िया कोशिश स्कार्फ लेका कोई दादी को अगर कुछ करना है तो तॉली बजाओी है शांदार बनाई वो ये कर्टी कैसे है किसी को नहीं पता और अब मैं कहती हूँ फ्लाफ्स ये तो कम्माल है पर दादी बस सही की दिक्कत है बाहर बाहर ज्यादा डेर्मिया है ओ सही जीख है आइस्क्रीन बनाने का समय ये मज़ेदार होने वाला है हमें चाहिए तो बस थोड़े स्पाइंकल्स और चोकलेट ठीर सारी चोकलेट मुझे पकाह करना होगा कि चीज़े ताजी हो अराम से ये क्या है कुछ नहीं तुमने जरूर यहां कुछ नुक्सान पहुच जाया है दोस्त अरे यार तुम है सारी विश्वास नहीं होता ओ सही दादी थोड़ा दूर देखती है चलो चले इसे चला में डालो बढ़िया बढ़िया और आप यहां बढ़ होता है जादू सारी बस मार्स तक घूमने जाना था अब बचा है तो बस इसे जमाना यह आसान है दादी तुम ये तो अराम से कर लोगी बिल्कुल चलो चलो और ये तयार है ताजे जमे हुए चॉको पॉप्स लेगा कोई हाँ आसली स्ट्राबरी के साथ हाँ प्लीज ओ डादी तुम ने तो इस चालेंज में कमाल ही कर दिया याम और भी है स्प्रेंकल्स जा ओ हाँ ये बहुत ही कमाल है पेपी चूली को ये जरूँ पसंद आएगा बस ने लाइन से लगा दू अब क्या ठेक है मैं मैं सुन रही हूँ वाँ हाँ ये स्वादिश लग रहे है अब हम आराम करेंगे मुझे लगाता ये घर की पनी होनी चाहिए तुम चोटी बदमाश चिंता मत करो दादी समहाल लेगी तीखी सास ये बिल्कुल सही रेसिपी है रुको क्या वो काटती है वो जीतती है वहाँ मामा ये आए आखी लपट लगे रहो केट हम दुनिया का टक्र काटने वाले है और हम वापस आ गए ये तो पूरा पेगल गया है आग ऐसे ही कुछ कहती है केट जूली दयार है हे भगवान मैं कोई जोची नहीं हूँ पर विजयता कौन होगा ये तो मैं आज पका बता सकती हूँ बेलकुल एव पर ये ये है जहां पाटी हो रही है कितना बढ़िया ओ हाँ ये वाला लड़कियों लड़ना बद करो वोहो ये लोकेट वाफल्स चलो चलो आराम से हमें चाहिए तो बस थोड़े अंडे है रव उपसी जीनी रेशल कितने नप्तौल की बारे में नहीं सुना है दादी भी उतनी दूर से परिशानी देख सकती है ये क्या हाँ चीक है ओ आड़ा चूँ चलो आगे चलते हैं तो बाराम मेंशरिंग काप ओ रेचल ये नहीं कहा जा सकता की ये कैसे निकलेगा इन्हें वुट करो और हम बढ़िया हैं ये गए वेफल मेकर में कितना गूई दादी को कुछ कहना है तो यार हो जाओ हाँ आटा अगले अटे पॉंक शानदार मखन हाँ छेरो चीडी दूर मत भूला दादी तो मुझे डरा रही हो और वो जा रही है कई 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 भूला तो नहीं वाफल्स और क्रांच वो तैयान है ये वाफल्स मेकर पाहर यूहू अब बचा है तो बसरे बेख करना वो जल्दी हो जाएगा बग दादी सोनी नहीं जाहे सबे तो देखो मुझे पता है फ्रॉस्टिंग पिल्कुल टॉपिंग्स नहीं, मज़ा नहीं और क्या तुम ये देखोगी ये रेंबो है रेंबो स्पादिश्ट और उस पर इवेरी शादार रिशल जल्दी करो सही, अगर ये को वो अंडे का चिलका नहीं मिला तो हम इससे बचके निकल सकते हैं कैंडी चकने का समय और ये डाल दिया उपर बुरा नहीं है बुरा नहीं है वाव जीनो को किस का वर्फल पसंद आएगा और वो किस से नफ़त करेगी अभी के अभी पता चलेगा एक अंडे का चिलका शुक्रिया नहीं दादी चिलके के बिना ये परिया शुर्वात है सराइस से चको ये वाला कितना बया रोकें जूल मुझे एक डूनट चाहिए तो आपको मिलेगा एक डूनट बेवी हाँ हाँ मेरे घर में कभी चॉकलेट लीक नहीं हुआ अब इसको साथ क्या करे वो जूनट को डिप करेगी अभी नहीं पहले हमें थोड़े शमैलोस की जरत फड़ेगी वोहो ये तो कमाल है क्यूटी को एक शानदा ट्रीट मिलने वाली है अब क्या दादी क्या ठीक है अंदर ओ कितनी प्यारी वाव वड़िया ओ ये क्यूटी के लिए रखी थी आज क्या आइसिंग आन है ठीक है स्प्रिंकल रंबल के लिए तयार और कुकी ब्रेक किलो आदी कुगी बेलकुल थीम के हिसाब से रुको ओ शेहन मुझे पते लेकिया क्या हो रहा है ओ ये कुछ और नहीं बलकि क्यूटी का फेवरेट है हागी वागी जूदी तुम तो जीनियस हो ओ चलो पहले हाउक्स्टे को चकते है बहुत स्वादिश्ट क्यूची ने अप्रूफ कर दिया और दादी का चोक उसे ठका जानवर कितना बढ़िया तो में पता है क्या दोनों जीतते हैं कितना प्यारा दोरी और मा तपारा से देखने के लिए सभी का शुक्रिया नए वीडियोज आते रहते हैं तो सब्सक्राइब करें और घंटी को बजाएं और कॉमेंट्स करके हमें ये भी बताएं कि आपका पसंदीता स्नैक कौन सा था तेर सारा प्यार अलविदा तक्रू